आप सभी लोग उमीद करता हूँ आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी तो गैस मैं चितरांश दादीच आप सभी का हर्दिक स्वागत करता हूँ आज की इस कक्षा में आज हम बात करने वाले हैं क्लास 11 की फर्स पोईट्री के बारे में जिसका नाम है अब फोटोग सब्सक्राव जो है उसे लिखने वाली जो हमारी लेकी का है उनका नाम है शर्ली टॉल्सन और शर्ली टॉल्सन जो है उनका पूरा नाम जो है वह है कैथलीन शर्ली टॉल्सन जो की इंग्लेंड से हैं इंग्लेंड में इनका जर्म हुआ इंग्लेंड में ही यह जानीमानी क वीत्री तो है ही और साथ ही साथ ये पत्रकार भी है ये संपादक भी है और वहां की प्रसिद्ध राजनी तिग्ये भी हैं तो गाइस शर्डी जो है वह ऐसे घर में पली वड़ी है जहां इनके पिता पहले से ही एक लेखक थे और इनके जीवन पर इनके पिता का बहुत प्र तो basically यह situation यह है कि उनकी माता जी की death हो चुकी है और अपने माता जी को शुरधान जली देने के लिए उन्होंने इस कविता को लिखा है तो guys चलिए हमारी इस कविता को शुरू करते हैं देखते हैं इस कविता में कैसे भाव उनके निकल के सामने आते हैं अपनी माता के प्रती या आप कह सकते हैं अपनी दिवंगत माता जी के प्रती चलिए गाई शुरू करते हैं कविता की शुरुवात में हम लोग देखते हैं कि यहां पर कवित्री जो है उनके हाथ में एक पुराना कार्ड बोर्ड आया है उस कार्ड बोर्ड के उपर एक फोटो चिप की हुई है और उस फोटो में क्या दिखाई दे रहा है उस फोटो में उनकी माता जी जो लगबग 12 वर्ष की आयू की है जब वे एक बार समुद्री तट पर अपनी छुट्टियां विताने गई थी उनकी कवित्री की दो बहनों के साथ में वो दोनों बहनों ने एक एक हाथ से उनकी माता का हाथ पकड़ रखा है और हवा चलने की वज़े से उनके चेहरे पर थोड़े से ब लबे हुए हैं या पानी में थोड़े से डूबे हुए हैं यह हमें यहाँ पर इस फोटो के अंदर दिखाई देता है और उन्हें याद आता है कि कैसे कुछ साल पहले मेरी माता जी जो है इस फोटो को देख करके हस रही थी और हसते वे कह रही थी कि देखो उस समय हमारे म माता पिता हमें कैसे कपड़े पेनाते थे बीच पर यानि कि समुद्री तक पर भी अगर चुटिया पिताने जानी होती थी तब भी हमें इस तरह के विचित्र कपड़े पहनाए जाते थे तो इसे देखकर करके उनकी माता जी हस रही थी कुछ साल पहले उस बात को आज जिस 12 वर्ष की थी तो इन सारी चीजों को वो याद करके और मुस्कुराती है और अचानक से उनका ध्यान उस समुद्र की ओर जाता है जो बिलकुल वैसा ही है जैसा उस समय या उस तस्वीर में दिखाई दे रहा था लेकिन उनकी मा अब वैसी नहीं रही उनकी मा बढ़ती हुई आयू के साथ पहले युवा हुई उसके बाद व्रद्ध हुई और अंत में वैस दुनिया को छोड़ कर चली गई तो इसी चीज को वैयाद करती है और कहती है साथ ही साथ कि देखो भाई मुझे याद आता है कैसे पहले मेरी मा जो है वो इस तस्वीर को देखती थी देख के कहती थी के देखो बैटी और डॉली जो है उन्होंने मेरे हाथ पकड़ रखे हैं और कैसे अजीब से कैसे विज्जतर से कपड़े हम सबने पहने हुए हैं और उनके इस कहने वाली बात को याद करके कवित्री बहुत ही जादा मायूस हो जाती है कि कैसे उनकी मा हसती, खेलती, मुस्कुराती वी सी उनके साथ रहती थी लेकिन अब वो मेरा साथ छोड़कर हमेशा के लिए चली गई है और जैसे ही ये विचार उनके मन में आता है अब वो सामा उन्हें एसास दिला रही है कि अब उनकी मा उनके साथ उनके जीवन में नहीं है और इसी बात को सोच कर महसूस करके वे बहुत ही जादा मायूस हो रही है और यही सारी बाते सोच करके विचार करते हुए वो आगे लिखती है कि मेरी माता जी जितने समय इस दुनिया में र कि मृत्यु हुए और इस दुख्बरी घटना के बारे में मेरे पास कहने के लिए कुछ भी नहीं है क्योंकि इस दुखदाई पीडा ने इस दुखदाई दुख ने मुझे चुप कर दिया है और मैं पूरी तरीके से Silent हो गई हूं कि इस दुख मैं मैं कुछ भी नहीं कह पारी है इस दुख के बारे में मैं कुछ भी नहीं लिख सकती इसलिए कहते हैं कि हर व्यक्ति की पीड़ा अपनी नीजी पीड़ा होती है अपना नीजी दुख होता है हम लोग कई बार जानने की पूछने की कोशिस जरूर करते हैं कि रहे यार बता कैस क्या वहावनाएं हुआ ६ियुत्य हुए अधिन करने के लिए बताने के लिए दर्षाने के लिए हम पर्यापत शब्धही मिलते हमारे पास कोई शब्दही नहीं होता कि मैं तो अगर ate वेक्ति अपने ऐसे भवों को प्रकट करने का प्रयास करता है तो कई बार ये खत्रा भी रहता है कि सामने वाला व्यक्ति आपको जज करने लग जाएगा तो इसलिए कोई भी व्यक्ति कभी भी हम देखेंगे कि वो अपनी पीडा को, अपनी व्यता को अपने दुख को सही शब्द नहीं दे पाता और इसी वज़े से जो ऐसा दुख है ऐसी पीडा है जो कभी खतम नहीं होने वाली उसमें वो चुपी साध लेता है बिल्कुल शान्त हो करके बैठ जाता है मुँ बिल्कुल बंद रहता है केवल आखे बोलती है किसी भी व्यक्ति की आखे देखकर के आप हमेशा पता लगा सकते हैं कि उसका दुख या उसकी पीडा जो है कितनी गहरी है क्योंकि शब्दों के सहाईता से या शब्दों के माध्यम से वो करपाना संभव नहीं होता है तो इस पूरी कविता में हम लोग ये देखते हैं इस बात को समझते हैं कि कैसे कोई भी ऐसा व्यक्ति कोई भी हमारा प्रिय जब हमें हमेशा के लिए छोड़ कर चला जाता है तो उनकी पुरानी यादें जो हैं वो हमें हसाती भी हैं और वे हमें रुलाती भी हैं जैसा कि इस कविता में कवित्री के साथ में हुआ कि जब पहली बार उन्होंने कार्ट बोर्ड पर अपनी मा की तस्वीर देखी जो उनकी बाले आवस्ता की यानि कि जब वो खुद 12 वर्ष की थी उस समय की तस्वीर थी उनकी मा की तो उसे देखकर के बड़ी प्रसरनता होती है खुशी होती है देखो मेरी मा कितनी सुन्दर थी देखो मेरी मा एक समय में ऐसे बीच पर छुटिया मनाने के लिए गई थी लेकिन जैसे ही इसी के पीछे एक भाव और है जो आपका इंतजार कर रहा है वो भाव यह है कि अब आपकी जो मा है वो अब इस दुनिया में नहीं रही है तो वे खुशी के पल जो है वो जादा देर ठहर नहीं पाए और उसी खुशी के पीछे पीछे दुख भी खिचा चला आया यह हम इस कविता के अंदर देखते हैं तो अपनी मा को याद करते हुए कवित्री के दुआरा लिखी गई यह एक शृद्धान जली और शृद्धा पूर्ण कविता है जिसमें वो प्रेम से अपनी मा को याद करती है तो उमीद करता हूँ गाईज आज का लेक्चर आपने अच्छे से इंजोई किया होगा पोईट्री आपको अच्छे से समझ में आई होगी इसी पोईट्री के आगे आने वाले जो पार्ट्स हैं उसमें हम लोग सेंडरल आइडिया भी देखने वाले हैं समरी भी देखने वाले हैं Literary Devices जो इस Poetry के हैं, Alliteration है, Oxymoron भी इसके अंदर आया है, यह सारी की सारी चीज़े हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं, Stenza-wise Explanation भी हम लोग देखने वाले हैं, और NCRT Solution भी देखने वाले हैं, Exam-Oriented Question भी देखने वाले हैं, यह सभी चीज़े हम आगे आने वाले Lectures के अंदर देखेंगे, तो उमीद करता हूँ आज का Lecture आपने अच्छे से Enjoy किया होगा, Till That, Take Care of Yourself, I'll See You Soon in My Next Lecture, Bye Bye